नमस्कार, BCN News की हिंदी बुलेटिन में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। nagpur जिला विभाग क्रीड़ा विभाग के तत्वावधान में सावनेर तहसील स्तरीय बैडमिंटन स्पर्धा इंडोर क्रीड़ा संकुल में संपन्न हुई है।
इस तहसील स्तरीय बैडमिंटन स्पर्धा का उद्घाटन सावनेर तहसील मराठी पत्रकार संघ अध्यक्ष किशोर ढुंढेले के हाथों पूर्व नगर सेवक तथा सावनेर तहसील मराठी पत्रकार संघ के उपाध्यक्ष नीलेश पटेल, तहसील क्रीड़ा समन्वयक अशोक चौहान, इंडोर क्रीड़ा संकुल व्यवस्थापक योगेश पाटिल आदि मान्यवरों की प्रमुख उपस्थिति में संपन्न हुआ। इस तहसील स्तरीय स्पर्धा में अंडर 13, अंडर 15 व अंडर 19 ऐसे तीन विभागों में सावनेर तहसील के सैकड़ों उदयमान खिलाड़ियों ने भाग लिया। एक दिवसीय तहसील स्तरीय बैडमिंटन स्पर्धा के सफलार्थ बैडमिंटन प्रशिक्षक अतुल पाटिल, क्रीड़ा शिक्षक चंद्रकांत कोमुजवार, विपिन शर्मा, प्रमोद मानकर, ढोले सर, मनोज बघारे आदियों ने परिश्रम लिया है। आयोजन का संचालन महाजन सर ने इन्होंने किया है। इस अवसर पर खिलाड़ियों को संबोधित करते हुए आयोजन के अध्यक्ष किशोर ढुंडेले ने कहा कि हार जीत खेल का अविभाज्य अंग है। एक जीतता है तो एक हारता है। जीतने वाले तो खुश हो जाते हैं, लेकिन हारने वाले खिलाड़ियों ने अपनी हार के कारणों पर ध्यान देकर आगे ऐसी गलतियों पर काम करना चाहिए। कड़ी मेहनत की सफलता की कुंजी है। हार से निराश न होकर कड़ी मेहनत करें, ऐसा मार्गदर्शन भी किया है। BCN News के लिए सावनेर से किशोर ढुंडेले।
सावनेर थाना हद में हेटी रोड पर वामन ढाबे के पास तड़के करीब पाँच बजे लगभग इंदौर से रायपुर जा रही स्लीपर कोच ट्रेवल्स क्रमांक सी जी आठ ए डब्ल्यू अट्ठासी ग्यारह ने आगे चल रहे ट्रक क्रमांक आर जे अठारह जी बी पचपन पैंतीस को ओवरटेक के चक्कर में टक्कर मारने से उक्त हादसा हुआ, जिसमें ट्रेवल्स बस का कंडक्टर अनिल ढीवर उम्र 22 वर्ष निवासी करोड़ा रायपुर गंभीर रूप से जख्मी हुआ है। वहीं बस के यात्री सुरक्षित होने की जानकारी है।
कल रात इंदौर से रायपुर के लिए निकले शर्मा ट्रैवल्स के चालक को सुबह के समय झपकी आने से आगे चल रहे टाइल्स से लदे ट्रक को टक्कर मारने से उक्त हादसा हुआ है। घटना की जानकारी हेटी स्थित महामार्ग यातायात पुलिस चौकी के विजय मुसनवार को लगते ही वे घटना स्थल रवाना हुए तथा हिज्योति के हितेश बंसोड़ की सहायता से घायल युवकों को बस से निकालकर इलाज के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर रवाना किया, जहां घायल की हालत गंभीर देख उसे आगे के इलाज के लिए nagpur के लिए रवाना किया गया। अचानक हुए इस हादसे में बस में बैठे यात्रियों को किसी प्रकार की चोट नहीं आई। गलती से बस पलट जाती तो यह हादसा बड़ा स्वरूप भी ले सकता था, ऐसा प्रत्यक्षदर्शियों का मानना है। वहीं हादसे सड़कों पर बिखरे टाइल्स, पेटी और टुकड़े यातायात पुलिस ने हटाकर मार्ग सुचारू किया है। सावनेर थानेदार रविंद्र मानकर के मार्गदर्शन में सावनेर पुलिस आगे की जांच कर रही है। BCN News के लिए सावनेर से किशोर ढुंडेले।
तहसील में बारिश से नुकसान, कई सड़कें बंद हुए हैं। पोथरा नदी का बाढ़ का पानी डोंगर गांव में घुस गया और चार घर प्रभावित हुए। वाघाड़ी नदी में बाढ़, माणगांव, शेड़गांव, नंदोरी, कोरा सड़कों पर भी यातायात बंद हो गई है।
पंद्रह दिनों के विराम के बाद तहसील में भारी बारिश हुई। दो दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण नदी नाले उफान पर है। हालांकि 20 अगस्त को बाढ़ के कारण कई सड़कों पर यातायात बाधित हो गई। बारिश के कारण नदी नाले पोथरा नदी की बाढ़ का पानी डोंगर गांव पुराने गांव में घुस गया है। 20 अगस्त की सुबह बाढ़ का पानी कुछ हद तक कम हो गया और घर के इलाके में बाढ़ का पानी कम हो गया। गाँव से सटी नदी में लाल नाला परियोजना का पानी नियमित रूप से भरता है और पोथरा जलाशय जैसे जैसे बढ़ता उसकी तीव्रता बढ़ती है। बाढ़ की धारा नदी पार करने वाले क्षेत्र के घरों में प्रवेश कर जाती है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता है। सुबह शांताबाई चंदन खेड़े, विठ्ठल वराटकर, संदीप मेंढे और हरि मेंढे के घरों में बाढ़ का पानी घुसने से कुछ देर के लिए लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। वाघाड़ी नदी में बाढ़ आने के कारण सुबह से ही माणगांव सेवाग्राम मार्ग पर यातायात ठप हो गई। इसलिए सेवाग्राम समुद्रपुर कोरा नंदोरी मार्ग पर यातायात बंद है। तहसील में रिमझिम बारिश हो रही है और नदियां और नहरें उफान पर है। BCN news के लिए हिंगनघाट से रवि एनोरकर।
गोंदिया जिले में इस साल बारिश देर से आई, इसलिए गोंदिया के किसानों को भी अपना काम देर से शुरू करना पड़ा और गोंदिया जिले में विभिन्न संस्थाओं ने अभी तक पौधारोपण नहीं किया।
जिले को हरा भरा बनाने के लिए हरित संस्थाएं काम कर रही है, लेकिन इस साल बारिश देर से आने के कारण इस संस्था ने पौधे लगाना शुरू कर दिया है। इस ग्रीन एसोसिएशन के साथ साइकिलिंग संडे ग्रुप ने एसोसिएशन के साथ मिलकर गोंदिया शहर में कई जगहों पर पौधे भी लगाए हैं। गोंदिया जिले में पिछले दो दिनों की बारिश के कारण जमीन गीली हो गई है। ऐसे में गोंदिया में ग्रुप साइकिलिंग संडे ने ट्री प्लांटिंग ग्रीन संस्था के साथ मिलकर नागरिकों को जगह जगह पेड़ लगाने और पौधे लगाने का संदेश दिया है। एक पेड़ क्योंकि आज रविवार है। BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर।
बुलेटिन में वक्त हो चला यही रुकने का। ताज़ा खबरों से रूबरू होने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।